दलन के बाजार में खरीदारी कमजोर बनी हुई है दरसल सब्जियों की अच्छी आवक और दाम सस्ते होने के कारण अब उभुकता महंगी दाल नहीं खरीदना चाह रहे है उचे दामों पर तूर में खरीदारी अटक गई है दरसल अफरीका की और से बंदरगाह पर तूर के जहाज लगातार उतर रहे हैं बंदरगाह पर अफरीकी तूर में गुरुवार को 200 रुपे की गिरावट रही वहिस्थानिय बजारों में कारोबारी और उभुकता फिलाल उचे दामों पर पुरानी दाल खरीदने की बज़ाए अब नई तूर का इंतजाग कर रहे हैं इसी बीच इन दोर मंडी में भी तूर के दाम में स्थिरता रही लेकिन दाल में खरीदारी कमजोर पढ़ने से तूर दाल सोर पे टूटी और इसी बीच मूंग में भी व्यपार कमजोर रहा कुछ मिलो की और से मूंग दाल में 100 रपे घटा कर बिक्री की गई और इसका सीधा असर अभी थोक बजार में नहीं दिखा है लेकिन बजार की सस्ती के कारण दालों में एक दो दिन में थोड़ी नर्मी आने की उमीद की जा रही है वहीं चने कांटे में भी 500 रपे की नर्मी देखने को मिली मसूर उड़त बजार में फिलाल बजार स्थिर बना हुआ है दूसरी और मंडियों में गेहूं और मक्का की आवक भी सिमर्ती हुई फिलाल दिखाई दे रही है विरो रिपोर्ट माकेट आमस टीवी